साथियों, आज का नया भारत नई सोच, नई अप्रोच के साथ आगे बढ़ रहा है। आज भारत तेजी से विख्शित होती एकोनामी भी है और निरंतर अपनी एकोलोजी को भी मजबूत कर रहा है। हमारे forest cover में बृद्धी हुई है और wetlands का दाइरा भी तेजी से भढ़ रहा है। हमने दुनिया को दिखाया है कि renewable energy के मामले में हमारी speed और हमारा scale शायदी को इसको मैच कर सकता है। international solar alliance हो, coalition for disaster resilient infrastructure हो या फिर life movement बड़ी चुनावतियों से निपटने के लिए भारत आज दुनिया को नित्रुत्व दे रहा है। अपने commitment को पूरा करने के हमारे track record के कारण ही, दुनिया आज भारत के साथ जुड़ भी रही है। बीते वर्षों में लायंस, शेरों, बागों, हाथियों, एक सिंग के गेंडों और तेंदों के संख्या में बृद्धी हुई है। जैसे अभी पुपेंदर भाई बता रहे थे, कुछ दिन पहले मद्यप्रदेश में चीता की घर वापसी से एक नया उत्सा लोटा है। हर भाईतवासी के रगों में, संस्कारों में, जीव मात्र के प्रती दया और प्रक्रुती प्रेम के संस्कार कैसे हैं, वो चीता के स्वागत में देश जिस प्रकार से जूं उठाता। हिंदुस्तान के हर कोने में ऐसा लग रहा था, जैसे उनके अपने घर में कोई प्रियम महमाना आए है। ये हमारे देश की एक टाकत है। प्रक्रुती के साथ संतुरन साधने का जो एक प्रयास है, उसे हम निरंतर जारी रखें। आनी वाली पीडियों को भी समस्कारित करते रहें। इसी संकल्प के साथ भारत ने ट्वेंटी सेवेंटी दो हजार सत्रा तक और अभी हमारे पास करीब करीब पांच दसक है, नेट जीरो का टार्गेट रखा है। अब देश का फोकस ग्रीन गोथ ग्रोथ पर है। और जब ग्रीन ग्रोथ की बात करते हैं, तो ग्रीन जॉब के लिए भी बहुत आउसर पैदा होते हैं। और इन सभी लक्षों की प्राप्ति के लिए हर राज्य के परियावरन मंत्राले की भूमिका बहुत बड़ी है। क्लाप्ति झाला व्राज की लाम दोल ऑगवाज सथ हुआ खंफ ឡ़र ये जुद और आई हुआ है।